लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें इस फिल्म के सभी पात्र कालपनिक है और किसी भी जीवित यम्रित व्यक्तिया संप्रदाय के प्रतिरूप नहीं है किसी भी प्रकार की समानता अनेचिक और पून रूप से आकस्मिक है किसी भी आप प्रेस ब्सक्राइब करें इस आकस्मिक करें, इस विल्बा करेंगे लुम्र से व्यक्तिया है इल्यो रत्योन अच्छुदाया एक बढ़ा कर दे लुगा है वाल चाल बेष्डार बाल वाल वाल, वाल वाल प्रॉब्सों के लिएरे कि दोची नहीं कुझी को उना है नहां प्रॉब्सों कि लिएकिनों के लिए सबादी को एज जए शॉटनी है कुछा साथ कान विएकिनलदान से विएकिनलदान बज़ आए अए नहीं हम जो पाइंग नहीं है झार्णान कर दो प्रूमा कर दो। प्रूम्नारीड प्रूम्नारीट हमारे जनाजे के वक्त हम ये चाहते हैं कि सब खामुश रहें और हमें हमारे दाई तरफ लेटा के रखें पिर हमारे उपतीन बार मिटी फेकते हुए सब ये दुआ करें हमें इस मिटी ने बनाया हमने इजी मिटी में मिल जाना है आमें जा में मुद रजायम जा कसम खुरम दे मेश के पिंजला समतारी बांदे डिली के लाल के ले बांदे फिदाई जान खवों जन्नत अजम पखपला इंशाला ये सुम्राजियाते काफर हिंदुस्तानियां चे अगोई इसलाम इज़त नहकवे तोल का फिरान लाल के ले बांदे जहनम तब बोज़ा अगोई तब मालूम बशी दाजमंगो जिहादा आवाज दाजमंगो सुम्रलोई ताकंता इंशाला पंदरा अगुस्त डिली के लाल कले और उसके वजीर आजम के सामने तुमें उस बीर में गुसना है जहापे अंडुस्तान की जानी मानी हस्तिया बेटी होंगी और उस दिन हमारे दमाके की आवाज उनका पूरा मुल्क सुनेगा लाल कले के इंत्री पास का इंतिजाम हमारा दिली लीडर नहीम शेख करेंगे दिली में तुमारा नाम महमूद अलबक नहीच नुमेर खाजी होगा और ये रहे उसके कागजात नुमेर जो अपने अबाब शीर रह्मत और अम्मी अमीना के साथ गुजरात में हुए किया में जिन्दा जला तके गया नुमेर काजी के सभी काखजात हमने हासल किया है और उसको जिन्दा करार दिया है इसी नाम से तुम हिंदोस्तान जाओगे और इसी के काखजात इस्तिमाल करोगे आज से तुम्हारा नाम महमूद अलबक नहीं नुमेर काजी होगा फिदाई नुमेर काजी मैं महमूद अल्बक ये कसम लेता हूं कि 15 अगस्त को दिल्ली के लाल किले पर फिदाई बनकर जन्नत हासिल करूंगा मैं सैक्णों काफिर हिंदुस्तानियों को जो इसलाम की इज़त नहीं करते उनका लाल किले पर खात्मा करूंगा ताकि उन्हें हमारी जहाद की आवास का और उसकी ताकत का अंदासा मिले और बनकर देखिए उनकर जगे जये होगा अल्म को ची आता? मरसितन नामे चिस्त नमेर काजी नामे पढ़र मादर चिस्त बश्यर एमेड बश्यर बश्यर मादमीन तंबर नमैन तो मान हर्धीयो कि भीतने चेक हर्धीयो नुमेर उपर वो जो दर्वाजा है वहां पर तुम रहोगे उसके साथ में जो हरा दर्वाजा है वो बात्रूम है यहां पर मेरा कमरा है जब भी किसी भी चीज की जरूरत हो आ सकते हो तुम और वो सामने हमारे दादाजी रहते हैं मैं चला, मैं चला, कभी इस जगर, कभी इस जगर, साथ मेरे चले, जिन्दगी का सफर हाँ, क्यों, तैसी कही, है ना चीज, यहर हमारी शाहरी की खतर कोई करे ना करे, कम से कम तुम प्रोफेटर मातुर तो करते हैं बड़े मिया, बस करिया अपनी शाहरी की तूती, कोई की इदने वाला नहीं है इस जगर, बेटे, बे सुरे लोग पैदा होगें इस घर में, अच्छा, रखता हूँ फॉम, फिर कभी आना अबाजान, यही है नुमेर, जी सलाम आलेकूं, बशीर एहमद के बेटे नुमेर, अरे, वही बशीर एहमद, अमीना, जिन्हें, गुजरात के हिंदू-मुसलमान दंगों में जिन्दा जला दिया गया था, खेर, नौकरी की तलाश में आया है यहाँ, मिलते ही अपना ठिकाना ढूंड लेंगे, पर आपकी इजाज़त के बगैर, हाँ, इन्हें पहचानते हो, जी, यह मेरे अबबा और अमी है, हम, जलाल और बिलाल के अबबा, और मेरे बेटे शकीर और बशीर में बड़ी ही महबबत थी, और यह रहे तुम, छे साल के है ना, जी, बेटा, तुमारे साथ जो कुछ हुआ, मुझे इसका बड़ा दुख है, यह जी आएसे हाथे पूरे हिंदुस्तान में हो रहे हैं, कभी मसल्मानों के साथ, कभी हिंदूों के साथ, इन अलाइक सियासी लोगों के वजे से, अगले आने वाले जमाने में तुमारा भी एक घर होगा, बच्चे होंगे, उनकी भलाए भी इस ही में है, एक मुल्क में अम जाए नहीं रहे, तो मुल्क में अम अम चैन की क्या खाग बात करें, अचा बेठाब जाओ, नहां दोलो, हराम करो, इंशा अल्ला, अल्ला सब ठीक करेगा, तुम फिक्र मत करो, जे, शुक्रे, तेर सो साल पुराने चाननी चौक में शुरूआत तो हमारे बुजर्गों की बहुत शानों शौकत से हुई थी, बस अब गुर्बत पर आके खतम हो गई है, खाली इटो का एक मकान रह गया, भला हो हमारे इस ताधा मिया का, उन्निस सो सैंतालिस में, शेकी में, दस रुपे, बीस रुपे के किराय पे, सारी दुकान, मकान, सब हिंदूों को दे डाली अब हिंदू मालिक बने बैठे हैं, और हम इस पुराने मकान में सर रहे हैं, हलो, हलो, जी नहीं भाई, आधाब, जी मैं जलाल बोल रहा हूँ, सब खेरियत है, नहीं, सब खेरियत से है, हम घर पौँच गए है, जी नुमेर भी साथ है, अब ये समझो कि हमारा आधा सफर पूरा हो गया, ये बच्चा अल्लह की अमानत है, ये ख्याल रहे, अच्छा वो, नहीं भाई, एक की जो बात करी थी, उसमें से अगर आज पचास मिल जाते तो, उसके जिकर और फिकर की कोई जरूरत नहीं, नहीं बस, तसली हो जाती, जी, हाँ, उसकी आप फिकर मत कीजिए, मेरा भाई बिलाल और मैं उसके साथ पंदरा तक रहेंगे, फोन बच्चे को दो, नहीं भाई का फोन, जी, खुशाम दीद मेरे बच्चे, खुशाम दीद, म मैंने पंदरा अगर्स्त के लिए एंट्री पास का इंतजाम कर लिया है, बाकी हमीद तुम्हें हमारा सारा प्लैन चार्ट बता देगा, जी, अल्ला ने चाहाए तो तुम्हारे काम्याबी के नईया जरूर पार होगी, मेरे बच्चे, जरूर पार होगी, जी, लेकिन एक जरा गोर से सुनो, तुम्हारे पास फक्त बंदरा दिन बचे हैं, इसमें तुम अपनी टीम के साथ रहोगे, हर कदम को भुग भुग कर चलोगे, दुश्मनों पर खास निगाह लगोगे, खास निगाह, इंशालला काम्याबी तुहरी होगी, इंशालला ला भई चाय ला, अब आएका मजा, अब आएका मजा, अब आएका मजा, इस आपरेशन का बीड़ा तुमने उठा तुलिया है, लेकिन खयाल रहे नहीं भाई, कि आप दिल्ली के जाने माने बिजनिसमेन हैं, और मैं हूँ राजसमा का मेंबर, हम में इस जिहाद में शामि दूर दूर से, आप ने सही फर्माया, लाल के ले के आसपास जितने भी रास्ते हैं, हमारे कंप्यूटर इंजिनियर इम्रान ने पूरा चार्ट बना दिया है, गाड़ी और ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त ये कासिम करेगा, मोबाइल की नई चिप के जिम्मेदारी सलीम की रहेगी, सल्मान एहमद, इनका दो नाम ही हमने रखाया, RDX, ये हैं शाफशूटर मोहिन साब, 14 और 15 अगस्त को ये लोग तुमारे साथ रहेंगे, खुदा हमारे साथ है, मन्जिल हमारे सामने है, इम्रान, इन्हें हमारे प्लान की कॉपी दिखाओ, सॉरी यार हमीद भ होगी, बाइगाओ, क्या मैं इनसे हाथ मिला सकता हूं, जरूर जरूर, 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 सलाम अलेकुम, जो इसलाम की इजट नहीं करता, मैं उसकी इजट नहीं करता, अलेबा तो कन्फर्म होई चुकी है किस बाहर एक आतनपदी ग्रूप का निशाना हमारी दिल्ली का लाल किला, पारलिमेंट और इन्द्या गेट है. वो भी 15 अगस्त के दिन. इन में से कुछ लोग दिल्ली आ गए हैं, और यहीं कहीं बस गए हैं, खास तोर से यमुनानगर, प्रीतमपुरा, चांदनी चौक, शाधरा और खाजियबाद के अरियास में. We have to cover these areas first, क्योंकि मेरे पास एक और information है, इस बार इन आतंकवादियों में कुछ suicide bombers भी हैं. आद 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 ... हमारे साथ रहेंगे अच्छा दादा जान कैसे हैं दादा जान ठीक है अच्छा चलती हूं खुदा है अदब असली कीड़े वहीं पलते हैं हुआ है थाूआ का उनकी हैं बिलाल भाई अरे वह बिलाल भाई अरे वह बड़े दिनों के बाद चत पर देखें कभूतर उडाने आये हो अरे मेरे बाप की छाता है मैं कुछ भी करूँ अरे मैं तो ये कह रही थी कि कल रात में जल्दी सो गई थी तो टीवी में टॉप फाइब में पहला गाना कौन सा आया था अरे अपने अबबा से पूछ नीचे बैठें लो इतने उखड़े उखड़े क्यों नए मेहमान आएंगे तो आप हमसे यू बात करेंगे अरे खाना लग गया है शगुपतर जल्दी नीचे आओ दिल्ली के उर्दू अकबार चान नीचौ के मालिक की सर्फिरी बेटी है वो पिछले साथ बंबलास्ट में कितने लोगों को अरेस्ट किया है पाच और वो वो लोग भी कोर्ट में खड़े है सालों लग जाएंगे उन्हें है निमो बोलो सुन पता है तुझ क्या हुआ जलाल बिलाल के उस मन्हूस टैडिस पे आज पहली बार लगा एक फरिष्टा आया है तू बावली तो नहीं हो गई पता है यू और राइट आम बिकामें अ बावली लेकिन अगर तू से देखे की ना तू अपने हर दीव को ब सब्सक्राइट इक तम शांप पंद्रा अगस में बारा दिन बाकी लाल किले में आतंगवादियों के हमले की आशंका पुलिस और आर्मी ने इस खत्रे को मन्जूर किया आगे लिख रहे हैं हो मिनिस्ट्र पंडेश शाम तिवारी का कहना है कि ऐसे आतंगवादियों का सिर और गर्व से फेरा जाएगा और आने वाले सभी आतंगवादियों को मच्छर की तरह मसल दिया जाएगा MP मुहम्मद रहीम ने सवाल किया है कि सिर्भ मुसल्मानों को ही क्यों सजा का फोकस बना जाता है तो उसके जवाब में शिरी सुभो शंकर तड़ाक से बोले तो आतंगवादियों के लिस्ट में सिर्म मुसल्मानों का ही नाम क्यों पाये जाता है जर अगवार दे ना पढ़ लो मुसलमानों का नाम हमेशा इसलिए आता है क्योंकि सारी कोशशे मुसलमानों को मिटाने की है इसलिए कुराण की काइत में लिखा है कि इनसारे काफिरों को फॉरुन खत्म किया जाए इसका मतलब क्या हुआ हकिमा मैं समझाता हूँ उन तमाम हिंदूओं और दूसरे धर्मों के लोगों को जो काफिर हैं उन्हें खत्म कर दिया जाए सुरह अलबक्रह कुरान की एक सो निन्यानवी आयत में यही लिखा है किसने कहा किसने कहा इस आयत का मतलब यह है किसने कहा मिया हकीम एक बात कहूं कि तुम्हारे जिसा चुगध हरामी और नियायति घटिया आदमी मैंने आज तक कही नहीं देखा है क्यों बच्चों को खलत सलत सला दे रहे हैं अरे प्रोफेसर चाम में गये प्रोफेसर साब और भाल में तुम अपनी आउकात की बात करो चावडी बजार के मास्टर जिसे क कितनी बार दिल से खुदा को याद करते हो जब पैसे की जरूत परती है तब ना लालची लो मड़ी बड़े कुरान आप का मतलब समझाने और के रहे जलाल साब बस अब खेरियत हैं लेकिन प्रोफेसर साब इसमें हमने गलत ही क्या कहा गलत बिलकुल गलत का है तुमने इस आयत का मतलब जो हमारे स्कॉल समझते वो यह है कि अल्ला के नाप में हम सिर्व उसी को खत्म कर सकते हैं जो आपको खत्म करने के लिए बार करें किसी बेगुना को नहीं कुछ आयत में यह भी लिखा है कि बच्चों बूरों और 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 ओरतों का कटल करना गुना है चा अल्माइदा आयत नमर बावन मिया हकीम अमन और चैन का पैगाम जिस आयत में लिखा वो नहीं पड़ा तुमने एक बात कहूं सर जिस बच्चे का घर जला दिया गया हो और जिसने अपने अब्बामी को दूसरी मान के लोगों के हाथों मरते देखा उस बच्चे का सच्व अब भाई है गुजरात के हिंदू-मुस्लिम दंगों में इनके माबाप को जिन्दा जला दिया गया था यतीम हो गया फिलाल नौकरी की तलाश में तो दादा जान ने अपने घर बुला लिया रहने के लिए सबाज क्या है अगर चंद लोगों के साथ ऐसी हिमाकत हुई हो इसका मतलब यह तो नहीं कि इसकी सजा दाखों बेकुसूर लोगों को दी जाए हां जले हुएगा सच तो अपना ही होता है नासर मुझे तो हाकिम भाय का तर्जुमा पसंद है ठीक है तो इसी को सच मानलो अब तुम सोच रहे होगे कि मैंने कुरान की बाद क्योंकि मैंने कुरान की बाद इसलिए की क्योंकि मैं उर्दु का प्रोफेसर हूं डॉक्टर जाके रोजन कॉलेज में और मेरा नाम है डॉक्टर राजन मातुर उर्दु का प्रोफेसर हूं तो थो और में चांद़ी चौक के करीब हूं कि हमारे गफार विया तो चांद्नी चौक के मुकंमल चांग बरसों से चमक रहें है क्यों के मिया सही का विए हुआ हलो हलो राजन भैया रहात बोलो रोमादीदी ने तुफान मचा रखा है प्रोफेसर राजन माथूर यहीं पैदा हुए है और यहीं मरें और हमा मिया तुमने अभी इनकी बीबी को नहीं देखा है रोमा माथूर सेन गुपता चांदनी चौक का अगर प्रोफेसर जोर है तो उनकी बीबी यहां का शोर है गलत गलत अबसल्यूटली रॉम मैं कहते हूं तुम्हारा भारी मखबूल अपने आपको समझता क्या है इस बीचारी बोली-भाली लड़की के साथ शाली करकर छे महिने में इसे तलाग दे दिया आप मेरी बात तो सुनियो रोमा जी मुझे कुछ नहीं सुना यह तमाचा मुझे के बार भाएग दिया कश्रे की तरह मुझे के हो गया कि मुझा है मुना मुना जाओ वो टीवी वाले लोगों को बला कर ला मैं रुक जागी मैम आपको अरे वो मस्जिद के पास सोय पड़े हूँ हो जाओ आपको अरे चुप उसे तो बोले दो देखो घबराई नह कुर अरे में में कर रही है कबसे जसे मेरे सामने लो रो रोकर बोल रहे हैं उस तरह बोलना जोर से बयुक मुझे कुछल महीने बात कोई यह मुझे सम जाए उन्पार के निकाने कानिन तु leaders हिंदुस्तान के हर चौक का है अच्छा आप लोगों को चाहिए था मिल गया ना आप जाए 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 रहा है एक सेकंड कैमरा नीचे कैमरा नीचे रोमा यह क्या मजाक लागा रखाया है यह टीवी वालों को बुला कर तुम सारे जैसी बच्ची को और जलील कर रही हो बिल्कुल नहीं मैं उसका दर पूरी दुनिया तक पहुंचा रही हूं अरे दुनिया का नहीं घरेलू मामला है अरे जब लड़की को घर से बाहर निकाल को गख दो जब बढ़ेगे कि अवाज कोड पर पूर्प लिजी तक तो इसक्तर कोड तक पौचे रहां अजिए लिए अग्ष। अच्छाति आप्गे के पास पचादो कि अब चले या नहीं चले चलो चलो अचलो पर चलो पूर प्ती आख को सी और मैं कें अचित्या क्यों खर्थियों ऐसा है तिलनी में कितनी इज्जत है तुम्हारी पूरा चान्दी चौक जान देता है तुम्हारी लिए कफार भाई ने में क्या नजब लिखी है नहीं थोड़ा गला तो खोलो भूलो तो सही मैंने सुना ना हिंदुस्तान गानी का पूरा मुख्ड़ा सीख लिया वह बेशक बेटा बड़ी ओकर तुम बहुत बड़ी मुजिशिन बने ओगी हाहा ताली मारो थोड़ी ताली तो मारो हालो साच्रीकाल प्रोफेसर साब साच्रीकाल खीरतन सिंग जी की आले बाश्यों तुकान केसी चल दिए सब ठीक ठाक हो मुबार्का निमोती सखायो रिये कोई पाना शानन चीदे इसो टाइम से राना साराने हो ओ मेरी छोटी पैन रोमा पैन जरूर लेके आना है रोमा ओ हो ते पहले ही पहुंच जाएगी डांस से ड्रामा दोई चीजाते आंदियो नू अच्छा मनू कल थोड़े काम में दर एक पुली स्टेशन खतम करती में आ जांगा थैंक यू जी आओ बच्चो कीरतन सिंग जी हमारी कजन है नुमेर काजी अच्छा जी बड़ा चंगा न जी हमारे घर पे रह रहे हैं लो जी फिर ते अपनी बच्चा है हां जी बच्चा की पिएगा थंडा आप कोका कोला शोला ने कुछ थैंक्यू बस नुमेर के दो जोड़ी कपड़े सिल्वाने और कुछ ने लो जी बस दो जोड़ी वह आपकी अपनी दुकान है छे अब पुतर पता है ना निम्मो की शादी है अठागास्ट को काल वो मेंदी का लांच रखाया है कोई गाल नीजी बैड़ जो पैड़ जो कोई टेंचन एजे तो रोजदा सीन अगा है सुने कोई टेर्रिस्ट आए ने स्यापा पाया माई अव्याने सलाम अलेकुम दादाजान वालेकुम असलाम रहत इतने दिनों बाद माफी चाहता हूं दादाजान मैं जानता हूं मेरे लिके गीत तुम्हारे जवान सुरों में और सास पे सज नहीं पहे है ना देखिए तो सही हम आपके लिए क्या तोफ़ा लाएं है अरे ये क्या शेरवानी लखनाव से खास हम आपके लिए लाए हैं अरे मिया राहत मेरी बोड़ी हड्डियों के कारखाने में तुम अपने इस तिलिष्णी लिबास की तोहीन कर रहे हो नहीं नहीं दादाजान बलकि हम तो आपको एक राज की बात बताने आए हैं अजमेर शरीफ में माथूर साब के साथ जब हम आपकी लिखी हुई कवाली गारे थे तो एक म्यूजिक कंपनी के डारेक्टर ने वहीं पे हमें अपनी म्यूजिक आलबम के लिए साइन कर लिया अरे वाह यह हमारी पहली काम्याभी है दाराजान और इसका सहरा आप ही की कलम को जाता है बहुत बहुत शुक्रिया अरे रहत एक रास की बात तुमने मुझे बताई अब एक रास की बात मुझसे भी सुनते जाओ इस गर के बच्चों को बड़ा करते करते मेरी कितनी शेरवानियां भिग गई सब कुछ भिग गया तुम पहले बच्च हो जो ये शेरवानी लेक्यार हो ये मेरी जिन्दगी का पहला अवार्ड है अल्ला तुम्हें अवारे से अवार्ड सता करे इंशालला आपकी दूआ से अवार्ड भी मिल जाएंगे कि यपीनम मोँ जी दी देर एई, क्या हो रही है? ड्रोएंग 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 कितने दिनों से चंदी चोक में? जी तो मैने से मकसद कैसा है? नकरी की तलाश रिया इश्का की है? जनाब का फायर अली नाजिर साब क्या है? के रिष्था से? अबबा के बड़े भाई वुजरात में का का? जिनन दन का हूँ तेरी पढ़ा ही लिखाई है? बारवी तक पढ़ा हूँ कोई अविडेंस प्रूफ है ते रे पास? सब जल गया पर कुछ कागस हैं जो खर पर यह तो अपना लाल के लिए क्या करन गया था? कुछ ड्रॉइंग कशो के इसलिए तस्वीर बनाने सेक्योरेटी ओते हो तू पीच्छी के रास्ते से गया था मालम नहीं से अलती हो गई रेडिमेड से जवाब है तेरे और मैं कहूं तो जूट बोल रह तो नंडा देखा है ना अलक में जाएगा ना तो सच बोलने लगा है बार बैठ नेरज करेगा तो सक्षाओ अन्ट अ श्रण येच्छ सब्सक्तेंट्स रहो थन्स श्राइए अंडेव थे तू ये ने लोगा ये लुडार ये श्राइए ये थेए हुआ है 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 हलो है हाँ बोलो क्या है बच्चा लापता है मैं इंटरनाशनल पीस कमिटी का मेंबर यह हरकत अपने कोई करी नहीं सकता करेक्ट है बिल्कुल करेक्ट इस कमिटी के लिए आपका नाम मंत्री जी नहीं नॉमिनेट किया और पिर आप इसे डिजर्व भी तो करते हो माथुर साहब चान नीचा के यूनिटी और अमन चैन का क्रेडिट तो आपको ही जाता है मलिक साहब यह सहला कव इनकी यूनिटी तो दोधारी तलवार की तरह होती है अब मुझे खिर्टन सिंगी पाटी जी मैं यहां सही जगह पर हूं पुलीस में भर्तियों ने आयो पंदरा अगस्त के टेरोरिस्ट अटेक के सस्पेक्ट पे हम यहां रोज चार-पांच लड़के पूछताच के लिए ले आते हैं वैसे इस जस्ट रूटीन इन्वेस्टिगेशन यूसी क्या आप इन्हें जानते हैं मलेक साब आप पुलीस वाले कमाल करते हैं अपने चांदीचों के गफार भाई है ना पड़े गफार भाई उनके खांडान का बच्च्छा है अरे मेरी सरकार मलिक साब आपको यह किस आंगल से टर्रेस लगता है इसकी शकल तो देखो यह एक बेरोजगार इंडियन नौजवान है यह बड़ बॉइज और नों इम और कुछ यूसुफ जे पूश्ताच कर ली कर लिए जा भाई कि अब इस ओके ले जा सकता हूं इस से आपके सिंग्नेचर ले लो ठीक है आपके पूलीस टेशन देखना तुमें कैसा लगा बिल्कुल अच्छा नहीं अरे पर पूलीस भी क्या करें टर्रिस का छुपें उन्हें क्या माल इसलिए कभी-कभी इनॉसंट बच्चों पो छेलना पड़ता है लाल किला देखा हूं अंदर से देखा है ए तेखनी की तमनना है दिखाऊंगा दिखाऊंगा अनौ मेर मेर मी एक बात कहूं बुरा तो नहीं मनोगे यार तुम यह अच्छे लोगों से मिल जूल के रहखरो पर मैं तो यह किसी को जानता है रही से जाना गा गे पहलो तुम अपना ये सझेस करो म मिया थोड़ा मुष्खराय करो यार, चलो मैं तुम्हें लेचलता हूँ, लेडी संगीत पर, बढ़ा आलिशान फामा उजे उनका, ड्रामा होगा, बहुत ड्रामा होगा, रोमा भी मिलेगी वहाँ अल्ला तुम पर बहुत महरबान है मेरे बच्चे, बहुत महरबान है, उसने प्रोफेसर को आइन मौके पर वहाँ भीज़ दिया, तुम भी बच गए, हम भी बच गए, नुमेर ये हिंदुस्तान है, यानि सौ करोड का मेला, सौ करोड का मेला, अपनी नजर उसी रास्ते पे होनी चाहिए, जो आपको आपकी मन्जिल पे ले चाहे, मेरी बात समझ में आ रही है, ये प्रोफेसर बहुत काम की चीज़ है मेरे बच्चे, बाकी तुम्हारी आँख की भरक की ज़रुत है, बात समझ में आई, एक मिनिट, हालो, नाइम भाई, नाइम भाई घर पर पुलीस आई, नाइम भाई, अरे भाई, अवन से काम लो, उनको चाहवाय पिलाओ, अभी हाम वाते है, हाँ, हाँ, ठीप है, ड्राइवर, जी, तुम अगले मेट्रो स्टेशन पर गारी को रोग देना, नमेर, तुम भाँ उतर ज प्रिए, प्रिए, प्रिर चाहवाय प्रणा, तुम भाई, गोडो, निराच, नाइम भाई, ना कोई तला, भाई, हाँ आज आप लोग महमान बनकर आए हैं, और पुलीसमन बनकर आए, हाँ? अन्फॉर्चनेटली पुलीस बनके सर आम एक्स्ट्रीम्ली सॉरी लेकिन मेरे पास आपका अरेस्ट वारंट है आपको बस थोड़ी देर के लिए मेरे साथ सी बी आए कोर्टर में चलना होगा इस जस्ट फॉर्मालिटी चलो यह किस्था भी आज खत्म होई गया आखिर आपको पता लगी गया कि नईम शेख तर्रिस क्रूप का एक दिमाग है है ना जी ठीक है मैं आपके साथ चलता हूँ नो प्राबलम अगर आपकी इजाज़त हो तो एक पांच मिनिट के लिए अल्ला के हुजूर में नमाज अदा कर दो अफकोस इनायत एक बात तो बताओ आज आप लोग एक नईम को खतम करोगे कल दूसरा पैदा हो जाएगा परसु तीसरा आखिर आप लोग ये गोलियं कब तक चलाते रहोगे बात नईम को पकड़ने की नहीं है बात बलकि इस मुद्दे पर सोच विचार करने की है इस मुद्दे पर सोच विचार करने की है कि आखिर टेररिस्ट पैदा क्यूं होता है वाइ जिस दिन आप लोग इस मुद्दे पर गहराई से सोचोगे समझ दो उसी दिन एक नई दुनिया का अगास होगा शुरुवात होगी खेर मैंने अपना काम किया आप अपना काम कीजे अमित भाई बुरी हमारे नाइम भाई की मौत हो गई है पंदरा अगस्त के पास इसका इंतजाम तो वही करने वाले थे अब क्या होगा अल्ला उनकी रोग को पना दे और कोई रास्ता भी दिखा दे खबर किस ने दी नाइम भाई के पिये कयों ने अब आए मेरे भाई थे मालिक थे वो मेरे बच्चे की तरह पालाता होदों ने मुझे हर मुसीबस से बचाते थे पुलीज अब गर तक पुझ गई तो कई भी फॉच सकती है कौन बचाएगा तुबहे मुझे कौन बचाएगा कौन बचाएगा तुम अधियो जो मौत से डरता है वो हमारे लिए खत्रा है नुमेर मिया कायूम हमें पंदर अगस्त के पास का कॉंटेक्ट तो दे सकता थाना और नहीं भाई ने उसे कुछ तो बताया होगा ना जो लोग खुद पर यकीन नहीं करते वो कभी जीत नहीं सकते अब तुम लोग वही करोगे जो मैं पहूंगा खुद आफिस अपनी नजर उसी रास्ते पर होनी चाहिए जो आपको आपकी मनसिल पर ले चाहे नुमेर भाई चले नमाज के लिए नमस्ते शायरी क्या है? अपने जजबात को खुबसुरत अंदाज में बया करना इनर थौट्स थू ब्यूरुफल वर्ट्स उननीसवी सदी के आखरी मुगल बाश्या बहदुर शाह जफर का उम्रे दराज वाला शेर क्या था? शगुफता तुम बताओ उम्रे दराज मांकर लाए थी चार दिन दो आर्जू में कट गए दो इंतजार में सिरा अब बीस्वी सदी के फैज आमद फैज कहते हैं कि एक फुर्सते गुना मिली वो भी चार दिन देखे हैं हमने होसले परवर्दिगार के इसी तरह आज के मशूर शायर आनन नरायन मुल्ना ने जाहिर किया है वो कौन है जिने तौबा की मिल गई फुर्सत हमें गुना भी करने को जिन्दगी कम है देखा आपने जो जिन्दगी को जैसा समझे वही है जिन्दगी शागुफ्ता तुम गालब की एक्स्पेशन को अच्छी तरह समझती हो ना जी यहां और क्लास को संझाओ मैं अभी आया पांच में इस्क्यूज में आये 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 वालब साब ने इश्का जो एक एक्स्प्रेशन दिया है वो अर्ज करती हूं सुनिये इश्क पर जोर नहीं है यह वो आतिश कालिब जो लगाए न लगे और करें आये यह वो आपको आखरी बार बताने आया हूं कि ना तो में अपने वजूद को परदाश्त कर पा रहा हूं और नहीं लोग मुझे परदाश्त कर पा रहे है एक जलते वे घर की एक आखरी हांटी बनकर रहे गया हूं हमाया खुल के बाद करो चाहते क्या हो नौक्री पर नौक्री तो आप दिलानी सकते हैं लेक्षर दे सकते हैं मदद नहीं यह तो है प्रोफेसर हूं तो लेक्चरी दूंगा ना हां कि ना कि देखो यार यहां हम एजुकेशन देते हैं नौक्रिया नहीं और यह नौक्री मानने का कोई तरीका है एंग्री यंग मैन की तरह डालोग पर डालोग बोले जा रहे हूं तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था समझे जाओ यहां से कि कल शाम को मुझे फोन करना और गुसा डाउन प्यार से बात किया करो नुम्हें नहीं लगता है रोमा तुम्हें पसंद करती है अरे आप क्यों नहीं समझती मैं आपके बेटे को पुलीस स्टेशन से नहीं छुडा सकती वो गुंडा है और पुलीस गुंडों को पकड़ रही है हां कि ना हां लेकिन उसे वो बिना वज़ा बिना वज़ा भी 15 अकस तक सब कुछ बिना वज़ा भी हो सकता है और मैं यहां सोचल कंसर्ण के लिए काम कर रहे हूं पैट एलमेंस के लिए नहीं कि थोड़ा फैमिली कंसर्ण का भी खयाल कीजिए मैडम कि आपके सेवा में आपका गुलाम पती चले आती हूं दो मिनिट इतना सोचो मत बोला करो वो गफार बाई का लड़का कॉले जाया था तो नौकरी मांगने परिशान है बचा रहा है खबरदारों से अपने पास लाए तो जो उसका चैरा ही पसंद ठीक है रोमा तुमीने तो कहा था सोचो मत बोला करो प्रोमा तो सता है तो कि दूफ जाया तो अब हम यर्म को कुछत बिनार वाले प्रोड़ामे ले जाया तो यंज रहत से मिला देंगे ना नो नेवर पर मैं कह रहाता है कि सोजा कल सुबह जाना है ठीक है कल सुबह हमारे सारे आदमी वहां पूरी तैयारी के साथ मोजूत होंगे जी पर सोच लो मैर सबसे बड़ा ख़त्रा तुमे ही है मुझे मालूम है जा अलाँ जा अलाँ जा अलाँ रूव अलाँ रूव अलाँ जल्दी चलो अलाँ तार तारी कोरो ना तो राग को प्रोग्राम सुरू हो जाएगा कि अधिए बूडों की तरह चल रहे हो? कल रात को तुम कहह रही थिके मैं बहुत फॉर्म में हूँ जवानी के एक पॉपलिमेंट्स दे रहे ही थी यह विश्य कॉथ भूलों लो अच्छुर्वी बेरे साथ है ना हा तो उठालो ना उसे चीवां चूप ना सुदेन वाप फास्ट सलाम आलेकूँ यार नुवेर मिया अच्छा वाथ तुम चले आए यह तुमने तो कहा था तुम इसे नहीं बुलाओगी ना वही यही तुम्हें कह रहा था एव रोमा ने तुम्हें खास यहां बीलाया वह अपने भाई रहत तो उसके बैंड वालना सब्सक्टत रहा थी इस लिल्वान है मैंने वुला है हां तुम्हें बुलाय है तो यह टेकूथ हां यह तुम ने तुम्हें रही ती कि नुमेर बहुत शरीफ और बहुत भोला अदमिये इसे नौकरी दिल्वानी चाहिए तुम्ही तो कह रही थी ना रही कह रही थी तुम रही थी ना कल राथ को कब रोमा चांद तुम भूल जाती हो कल रात को इस तर में मेरी चाहिव श्रम बेज घाया तुमने बाजी को था बोलो ना सुर्वी था है राजा, सुर्वी, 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 इस सुर्वी मिल गई है, कमान, चलो, चलो थल्दी बैठो गाडी में अरे रोमा चलो ले ना बैठो ना गाडी में चलो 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 गाडी में रामा खत्म करो कहाम हो गया अब वापस आओ अच्छे लोगों की मदद करने के लिए बगवान किसी ने किसी को भेजी देता है मिरेले तुन मेरे भगवान मन करा बहुड़ हम खगवान अच्ड़ा। तुम कुछ खाव क्यों नहीं रहे हो? उट्टे चाड़ो, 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 ये गरम-गरम पूरियानु इतना पड़ा दे लेकर घूमते हो और कुछ खा जेतो हो नहीं, येलो मक्खन, घर का पना हुआ है एक बात कहूं, तुम अब रात की ग्रूप को जॉइन कर लो, और आत से ना तुम यहीं रहो, वो जलाल-बिलाल है ना, वो कुछ अच्छे लोग नहीं है, उनकी रेपिटिशन भी ठीक नहीं है, इसलिए तो पुलीस अब तुम पर भी शक करने लगी है मिया नुमेर एक मिनिट मेरे लिए भी, सबसे पहले तुम अपने यह खूलिया बदलो, और डेली बॉय बॉय बन जा, डेली, डेली बॉय माने, माने यह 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 टाय, यह घरी, यह एवन कुरता मेरे फेवरेट कलर, वाइट मैं, ऐसी क्या देख रहे हो, तो फेर रिष्ट करनी के लिए दिये जाते हैं, क्यों, अरे, एकी बॉका मी, लॉजा को रहे न, कुछ तो शरम करो, यह यह सारी चीज़े मैं लाई हूँ न, तुम्हारे हर बदी के लिए, हां, हां की न, हां, और तुम्हा बिने उठाकर यहां ट्रांसफर कर रहे हो, जैसे खुद ले आयो जाओ, जाओ जाओ अंदर रख कराओ, जाओ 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 से ले आयो वहां रख कराओ, देने का दिली नहीं है, तुम्हारे लिए तो यह अलवार पुरी काफी है, हम गफार भाई के लिखी पोईटरी पर एक वीडियो आल्बम बना रहे हैं, आप का आएंगी हमारे साथ, म है, ठीक तो हो तो गाना गबाना है तो प्रोफेसर राजनमा तो रहे हैं ना, सिंगर, राइटर, मेंटर, टीचर, स्पीकर, प्रोफेसर, फिलोसोफर, और कुछ, जा ठीया में, रहत, अब तुम दुम्हेर को अपने ग्रूप में शामिल कर लो, I'll be really obliged, हाँ, बिल्कुल सर कैसी बाते कर रहें आप, excuse me, आपको गाहना आता है, जी नहीं, म्यूजिक मेरे लिए, जान है, जान है, जान है, जान, दुनिया में ऐसा कोई इंसान है, जिसे म्यूजिक पसंदा हो, यह क्या कॉशन हुआ, तुम्हारे ग्रूप में टेक्नेशन, हेलपर, कितने लोगों की ज़रोद पड़ती है, क्यों, टाइ, घड़ी, कुर्ता, कॉगफ, एक्स्ट्रा, अब यह क्या हुआ जी, यह सारी चीज़ा मैंने खरी दी है, तो यह सब देने का हाग भी मेरा बनता है ना जी, एनी अब्जेक्शन, नो अब्जेक्शन, हुहां, तीदी एक बेरुसकार को यह खीमती चीज़े नहीं, बलकि नौकरी की ज़रूरत है, और वैसे भी यह चीज़ें तो सर्की है, सर्केली है, एक बेसाहरे के लिए आपका यह महरबा आश्याना ही काफी है, और यह आश्याना अब तुम्हारा घर है, बस अब और कुछ मत बोलना, बस जी, शुक्रिया अरे, बोला ना कुछ मत बोलो, पहली बार दिली आया है, पंदरा अकस देखने की बहुत इच्छा है उसकी, तो ले जाओ उसे अपने साथ, यो, वाइ, रोमा, इस लड़के के बारे माचानक तुमने यू-टर्न कैसे ले लिया? यू-टर्न लेना मुझे अच्छा लगता है, इसी लिए ले लिया, मुझे नीन आ रही है, सोने दो हालो, रूमा बेटी, कफार भाई इस वक्त, सब खेरियत, तुमने नुमायर को रहात्मिया की कंपणी में लगा दिया, मुझ पर एहसान किया, शुक्रिया, कोई बात ने, कोई दिकत ने, अच्छा, बस आप फोन रखता हूं, ठीक है? जी, कफार भाई रखको क्यारा पज वो पोईट्री लिखते हैं, आदी रात तक, मालूम है, मालूम है, सोजा, हालो, अरे बेटी, एक बात कहना तो भूली जिया, राजन तो कहना, कफार भाई, वो तो सो गए, उसे कहना, के मेरा जो वो गीत है न, ये हिंदूस्तान है, उसे उस ना माकूल मक्सूस कहकर, चप अरे राजन कह़enkész वो जुधों कि मैं आप नडिया, हालो, अरे बेटी, पिर हम रखो कुईजेस नगे से समनियू, तो भूली गया था, पुद नàiट कहना, को दो शकर सो गखार है, कुद नाइट, कुद नाइट गः, वोट नायट, गुद नाइट, गुद है है हाह हाह सबर दंद दंद कर手laşक reference ऐस है कि लैप्टॉप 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 ग्रेत्स के लяти रोमा मातुर का लैप और तुम उस लैप के टॉप यह क्या मजाख है अब तो तुम प्रोफेसर और रोमा मातुर की गोद में बैठ गयो पूरे दिल्ली को खरीच सकते हो बस क्या बचे भी सात दिन पंद्रा अगस्त में हां सात दिन बचे हैं एक मुसलमान एक हिंदू की गोद में पनालेगा नजाने अला मिया अपने पास बुलाने से पहले उसके कितने इम्तिहान लेगा क्या-क्या रंग दिखलाएगा तुमारी दिल्ले में नुमेर भाई ये अच्छा हुआ कि तुमारी वज़े से पांच बार आना पड़ता नमाज पड़ने को देखा सुधर गया ना सुधर गया पंदर अगस्त ये बाद ही मालूम पड़ेगा हम दोनों को कितनी बार नमाज पड़ना पड़ेगा रास्ता रोकने की गोस्ताखी माफनु मेर भाय कैसी है आधा निका होगे आपका अठर अगस्त को है आएगे आएगे यही आएगे अठर अगस्त को वैसे और इक बात शगुफता आपको कुछ दिखाना चाहते दिखा दिखा ना इस लिबास में लड़की कभी मुसल्मान नहीं हो सकती मुझे दिखाया है किसी और को मत दिखाएगा तुम्हारी तायरी हैं? जी थे दिखाया तुम्हारी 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 ये स्केच्छ इस पांच पेचिस और लाशो पड्ला ये लाज कियो? दिखाये ये नुमेर यह रोइंग्स मेरे गुस्से का इज़ार थे पर आप से मिलने से पहले मतलब गुजराथ अपने गाउं में अपने अबबामी की साथ पंदर अगस्त को टीवी देखा करता था अबबा हमेशा कहते थे कि दिल्ली ले जाओंगा गफार चाचा के आँ रहेंगे और लाल किला देखने जाएंगे इस साल अब हमारे साथ आने वाले थे की दंगे में हिंदों ने हमारे घर को जला डाला और अबबामी चल बसें इसलिए इसलिए इंपासिबल 15 अगस्त इस साल क्या कह रही हो तुम इतनी सिक्यरिटी कितना थ्रेट तुम्हें तो पता है तो इस थ्रेट में तुम नहीं जाओगी क्या मुझे छोड़ो रोमा जिंदगी की थ्रेट होगी न तो भी जाओंगा साथ साल की उम्र से आज तक हर साल जाते हैं एक बार मुझे एक सो तीन बुखार था तब भी छोड़कर चले गए दिवाने हैं दिवाना हूं अपने तिरंगे का तभी तो कह रही हूं इस कड़के बंदे को भी ले जाओ ना जब पॉसिबल नहीं तो टाइम वेस मत करो का फोन है कि मेरा नाम मोहलाल अगरवाल MLA मेरको शवदों की जूरूत नहीं पड़ते हैं ताहिर साथ आखों में देखके पड़ लेता हूं कि क्या बोलाने वाले हैं बताओ तो जाने हां बताओ यही के तुम ताहिर तया बुद्दीन मुस्लिम यूत के लीडर शाह गंज बल्ली मनान के एक लाक मुसलमान वोट तुमारी मुठी में और तुम गुर्चरण हिंदू संग के प्रिसीडेंट तुम चाहो तो हिंदू मुसलमान राइट एक चटके में करा सकते हो हैं बड़ी समझदार हैं अपने MLA साब ह dysanne मेरे चचर की फ???? आया आया मुम में पाणिया आया यह चाननी चौक है यह ऐसे होता है और हमारे सीतराम बाजार के साहू बिल्डिंग में एक और मंजिल बढ़ाने का पर्मिशन दे दीजे नहीं दिलवा पाया तो नहीं नहीं तो हम हिंदू मुसल्मान का मुद्दा उठाकर आपकी सरकार की चट गिरा देंगे गिर्वा सकते हो तुम दोनों यूथ लीडर बार से फैसला करके आयो है देखे मेले साब हम लोग मीडिया के सामने दुश्मन है पॉलिटिकली एक दूसरे खिलाब बयान देते हैं लेकिन दारू तो एकी ठेके पे जाके पीते हैं बड़े ही होड़ हार पॉलिटीशन हो करेंगे तो आपका भी भागी खुलेगा ना आजी तो दिल्ली में इसे सस्ता रेट कोई देही नहीं सकता हमारे शीवा है अरे पुरे तीरतिस्तानों में जलाल टेवल्स की जलती है जी आ अरे देवी देवताओं के दर्शन के लिए स्पेशल पासेज इस्पेशल एकड़ करीब से दर्शन के लिए सारे पास हम ही देते हैं अरे वह दर्शन करेंगे तो आपका भी भागी खुलेगे ना आजी तो देदू पैकेज आपको बैस पैकेज दूंगा जी हां अरे बोलता हूं जी अरे वैस्णों देवी के लिए 5200 पर यात्री और तिरुपति बाला जी के लिए 9200 पर यात्री शाथ में बच्चा मिरी जी हां कैसा लगा आजी ठीक है और शुनिये जी हमारे बसों में गए यात्री ना साब काम्या हूए जी तो कर लू भुकिंग चलो जी जय माददी जय माददी जय माददी जय माददी बनारशी लिख भुकिंग करो जय मुसलमान ये क्या है नोट किसकी तस्वीर है इसको कांधी कांधी की और ये नोट इस सारे मुल्क को चलाता है इसी नोट को आते देख हम सब मजबी एक हो जाते हैं और इसी नोट को जाते देख सियासी लोग हिंदु मुसलमान का एक मुद्दा एक फसाद कड़ा करते थे ह अरे हकीकत को कबूल करो मिया, इस दुनिया में सबसे बड़ा आदमी वही है, जिसका नाम है ग्राहक, और उस ग्राहक का ना कोई नाम पूछता है, ना इमान, वो ग्राहक ना हिंदू है, ना मुसल्मान, वो है सिर्फ हर धंदे का अल्ला और भगवान, दुनिया के जूते ब तुमारा मुसल्मान होने का, और अगर, और अगर तुम मुसल्मान नहीं, तो क्या हक है तुम्हारा जीने का, आप सुन रहे हैं ना हमीद भाई, जिस तरीके का उसका मिजाज है, बॉम फोड़ने से पहले ही बॉम फट जाएगा, मैंने कहा ना आप से, हमें नहीं चाहिए आपके बाकी के पैसे, आप हमें बक्सी दें तो बैतर रहेगा, ठैंक्यू किनारी बजार, किनारी बजार तो इस तरफ है, आईए मैं आपको छोड़ देदी, चलिए, जिए, कि डॉर संत्रों आप म्यान के निए बरॉ। है चगोफ्ता, और टॉम चाचे सहने ले आईटे ने हो यह बारिश वे घू Communist recording. तुमने चलो उंदर लो जाना आप लेन आप रखे इसे आप रखे मुझे यहीं जाने बिलाल जी बड़ी भी उजे तु बताओ मेर अटकल कर के रहा है तुम सब्सक्राओं जाने बादे अगराओं जाने भी जाने और जाने अए थे भी आप इसे भी को बता रहे हो देखो खाने में रखे लेने आ एक बने लारा है बोलो उसे बग्त बरबाद ना करें आजकल सभी पुराने शायर हस्पितालों के चकर काट रहे हैं देखो, अल्ला मिया बुलाएं ना बुलाएं तुम लोग जरूर खबल अस वक्त मुझे उपर भेज के रोगे तुम लोगे तबियत तो ठीक है ना एक बूरी अड्डियों के पिंजर के तफिए खेशे चले या रहे हो सर अखबार के लिए है हाँ, तो यह कहो ना लोग, आप कहचो गुद मॉनिंग सर, कैसा लग रहा है अपको? कैसा लग रहा है? गर्मी में ठंड लग रही है और क्या? आप क्या चाहती है सर, आपका एक बाइट बाइट? मुझे किसको बाइट करना है बाई? सर, परसो यानि बारा अगस्त को आपके लेके गीत पर बना एक म्यूजिक अलबम रिलीस हो रहा है तो नहीं सर, हकीकत है इनफेक्ट ये अलबम जॉक्टर जाकिर हुसिन कॉलेज के सभी स्टूरंट्स प्रोफेसर मात्र और रहत जिनने मिलकर बनाया है प्रोफेसर मात्र और रहत? जी सर, वो अभी आपके पीछे बैठे है अच्छा, तो ये आपकी हरकत है भाई, ये वोही गीत है, पहला गीत, जुमनन को कोई छे मने पहले दिया था अच्छाथी साल के बाद, मेरा पहला गीत अब हवाम भी सुनेंगे थैंक्यू सर, थैंक्यू सुनो, बीटी इदर आओ जी सर, केमरा जरा ओन करो शो सर, केमरा ओन करो देखो पहले मने जो कुछ कहा था उसको मिटा दो ओकी सर, और अब मेरे दिल की सच्छी बाद सुनो खून के रिष्टे से ही महज अउलाद अच्छी नहीं हो जाती कोई दूरी बात नहीं, अगर अउलाद में खुद अपनी रूहानी ताकत है तो ही अउलाद अच्छी होती है राजन मातुर में वो कैफियत है, वो मुझे बाप से जदाद मौशता है मेरी अल्ला ताला से यही दौा है कि राजन मातुर जैसी अउलाद मेरे घर में बलके हर घर में अल्ला ताला दे कि देखो ऑले भी से उंदा तो ही और चुछी है मामला कुछ अमोजनल हो जारा रहा है यह उसको खनाओ करो तुम्या तुम्याद शाघ्याद अग्याद विया विया जा तुम्याद शाव नहीं फिर से जवानी का होन दोड़ा दिया अब थेंक यू का हूँ तो बहुत चोटा लवस अड़ी मिया एक बड़ा लवस का हूँ को फी लफ यू फी चेस्ट लफ यू लफ यू तू देखो नुमायर का खया लखना यार अरे दादा जान अब तो वो अपना हो ही गया देखिये हमीद मिया ये घर है आपका कोई मिर्टरी कैम्प नहीं गर्म जोशी से काम नहीं चलेगा जलाल सौदे में हम तुमें पचास लाख रुपे दे चुके है तो क्या मेरी पूरी जिंदगी खरीद लेंगे आप मेरे कांट्रेक्ट के मुताबिक मैंने नुमेर को यहां सिर्फ पंदरा दिन की पना देनी है और आप लोगों के बॉम ब्लास्ट के प्लैन के साथ मेरा कोई सरोकार नहीं सरोकार है मिया हमारे इस जिहाद के तुम एक मुस्लिम सिपाही हो मैं एक बिस्नसमैन हूँ, कोई जिहादी नहीं तुम्हारा और इन लोगों का यहां आना मुझे कताई गवारा नहीं दादा जान को इस बात की भनक भी पढ़ गए तो रातो रात हम सब को जेल पिजवा देंगे जलाल ठीक है रहा आजीस यहाने के बजाए अगर तुम्झे अपने पास बुला लेते तो जादा चाहता है अब मुझे प्रफिसर मातुर के घर पर रहना पड़ेगा पंदर अगस्त के गेट पास के लिए आला जाने मुझ से क्या-क्या इम्तिहान लेगा क्योंकि पंदर अगस्त को फिदाई बन कर अल्ला के पास मुझे जाना है आपको नहीं चले बहुत बैस्वी आओ आप यह आपने च्छा नहीं किया क्या अच्छा नहीं हाँ यह के मैं मुसलिम यूद लीडर इसवाद खिलाता हूं नाम मतलो तुम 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 ताहिरत अबदीन एक करप मकार पोलिटिशन हो इमान और धर्म के नाम पर पैसे खाते हो और खिलाते हो और यहीं बात सच है अरे अपने प्योर इंडियन होने को डिकोसला चोड़िया रोमादी है जी है आपने सीतराम बाजार में सब के घरों में पाने का नल लगवा दिया अगरे में मैं महीं खर इन्म बदे बांग में या फ़ा यूप उसल्मान का नाम क्यों लिया मुसल्मान का नाम की लिया ni कि अर्यमाने मुसल्मान नहीं बहुत रज़ए रोमादी बहुत रज़ा ग हो रह Deaf ट susple.com तुम तुम द्रामी को गलत मौर पर मत लेजाओ, आम टेलिंग यू और तुम लोग अगर हिंदु मुसल्मान की बात करना चाहते हो ना तो ठेरो एक मिनिक ठेरो राहत राहत इधर आओ तुम यह राहत मेरे मू बोला भाई मेरा भाई ही दो है हाँ हमेर कराहते हैं जब अनले चांशा मेरे घर मेन आते जाते बता हैं यह बताओ नहीं हम लोग हम लोग क्या हैं कैसे लोग है बताओ नहीं मेरें यह क्या हो रहा है अपागरो के तुनोर सब वापस लो अपने चाकु चुरे वापस लो और पीचाटो पीचाटो आपकी बीबी की जबान को जरूर से जादा खुलने लगी प्रोफेसर साब खुलेगी जरूर खुलेगी यह आदमी यहां के अमेले को रिश्वत खिलाता है और यही सच है शट आप रोमा फर गौद सेक् देखो भाई अगर आप लोगों के यह सीन करना है न तो सबसे पहले चुड़ा मेरे सीने में चलाओ मेरे सीने में चलाओ किसी मासूम का खुन करने से पहले दो सेकेट के लिए अपने बच्चों के बारे में सोचो कभी किसी का खुन निकर पाओगे लेकिन मादूर साब कि अरे मैं मैं वाफी मांगता हुआ इंप सॉरी खुदा खिलिए मुझे माफ कर दो मुझे कि चान्नी चोग में कभी ऐसा हुआ है ना होगा और ना मैं कभी ऐसा होने दूँगा इतनी छोटी सी बात को इतना बना मसला बना देते आप कि चलो जो अपने अपने गर जाओ सुनो अरे सुनो आप लोग गफार भाई का इंतिकाल हो गया दिल का दोरा आया उन्हें गफार भाई चले गए गफार भाई नहीं रहे जिसे लोग कैसे हैं हिदोस्ता है यही अपने खाबों का प्यारा जहाँ है कई मजबं का यहां एक निशा है यह दोस्ता है यह दोस्ता है यह दोस्ता है यह दोस्ता है रोमा भावी आपको यह समझना बहुत ज़ूरी है कि 15 अगस्त की सिकेरोटी दिन पर दिन बढ़ती जा रही है मैं इंडेपेंडेस्टे कमीटी के मेंबर ज़रूर हूं पर आतांकवाजियों के बढ़ते होसनों को देखते हुए हमारी जिम्यदारी और बढ़ जाती है मैं यह कह रही हूं कि टेर्रिस्ट और अच्छे परिवार के बच्चों की पहचान हमें होनी चाहिए न अब अच्छे बच्चों के साथ भी बुरा बरताव हो रहा है अगर आज कल के बच्चे देश की कमजोरी से मायूस हो जाते हैं तो उन्हें देश की ताकत का भी तो अंदाजा होना चीए यह किसकी जिम्हेंदारी है किसकी आपकी मंत्री जी की रोमा केना टॉक हम बोलो मैं यह कहना चाहता था मैं समझ गया राजन भाई आप यह कहना च आप ट्राइ तो कीजिए यह फाइल देखिए इसके सारे डॉकिमें इस ही में और इसकी कहानी तो मैं आपको बताई चुका हूं अच्छे चंद्रभया अगर इस पार पंदरा अगस्त में मैं न जाओ तो मेरी जगह तो यह सकता है ना अब इतना तो आप करी सकते हैं रुम तो तुम्हारे माता पिता गुजरात के दंगों में जला दे गए और तुम बज गए मैं भी मर जाता तो अच्छा होता गुस्सा है नहीं दुख है तो दुख कैसे कम होगा प्रोफिसर मातूर का हाथ है न मेरे सर पर दाट सब्सक्राइब जाओ शुक्रिया अरे सुनो मेरी बीबी कल मतुरा वरंदावन से लवती है ये भगवान श्री कृषन जी के चर्नों से च्विया मंदिर के पेड़े हैं का अरे भगवान का प्राशादे हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है वड़े दिमोशनल हो गए या मा की याद आगी वो भी आपी की तरह प्यार से खिलाती थी अखों में आसू आती है आती है मा की याद आती है अल्ट बैस शुक्रे क्या दया रिपोर्ट तैयार हो गई हो गई मुझे ये सारी चीजे सॉट लिस्ट कर दो बिल्कुल ए टुजेट मिल्कुल अज़ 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 इनामनियत आइंता दुरुस्त खुब दुरुस्त जब तुम वियाएपी एरिया में बैठोगे बस तुम्हारी जेब में या प्रोफेसर की जेब में इस पैन का होना जरूरी है इस पैन में लिक्विड बॉम है अगर हम इसे निकाल कर पीछे के हिस्से से घुमाते हैं डेटोनेटर को दबाते हैं जिससे ट्रांसमिशन आन हो जाएगा वी आई पी इंकले में तुमारे साथ तीन चार सो लोगडेंगे और धमाका कुछ इस तरह का होगा ये रहे दो पैन एक असली एक बॉम और प्रोफेसर की जेब में इस पैन पर कोई शक भी नहीं करेगा सरिक मेरे लिए एक आपके लिए ये क्या है वाई देखो लो मैं ये ये नुमेर हमारे लिए क्या लाया जी खुद के लिए खरीद रहा था तो आपकी याद आगई इतना महेंगा तौफा खरीदने की क्या जरूरत थी उससे अच्छा पंदरा अगस्त की बाद कंप्यूटर क्लास जॉइन कर लो ना तौफा उफा क्या है नुमेर जी माथुर साब नहीं तो कहा था कि तो फेर रिष्टों को मजबूत करने के लिए दी जाते है भाई इतने प्यार सिलाय ठीक ही तो है और देखो कितना अच्छा लग रहा मुझ पर अरे हाँ यादा है मुझे दिली के मशूर राजा सभा अंभी वाजर साब उन्होंने दावत पर बुलाया तुम भी चल्ला हमारे साथ सर मैं क्या करूंब जाए जाओ ना जाओगे लोगों से मिलोगे तब ही तो रिष्टे बनेंगे और अच्छी नौकरी मिलेगी अब यह पंदर अगस्त का पास जो तुम्हें मिला है वो भी अच्छी रिष्टों की बज़े से मिला है ना हलो वाजर साहब मैं आपी की बात कर रहा था भी हाँ हाँ ज जाओ ना जाओ नात है सर जी हां मेट्रो स्टेशन भी हमने कवर की हैं सर जाइन मंदिर जामा मस्जिद सीशगंज गुर्द्वारा और चांदी चौक के सबी रास्तों पर हमारी पूरी नजर है सर यस सर हमने राज्य सभा मेंबर वाजर शा को भी कवर में रखा है येस वाजर शाह क ग्रास चेक मेरी इंफोर्मेशन के मुताबिक तुम्हें वाजर शाह की पार्टी में जाना चाहिए आर ये शूर सर वाजर येस आम शूर तुम्हें वहां कुछ न कुछ ज़रूर मिलेगा लोगों को 15 अगस का इंतजार रहता है और मुझे 14 अगस की रात का वाजर शाह की सौनरा रंगीन रात करेक्ट है का राकेश और निरज सर में उनी की तरप से आया हूं ये फूल लेकर एक छोटे से माफि नामे के साथ कोई बात नहीं सिक्योरिटी का सवाल है की का बंदर अगस्त है माथ वाजर साहाब वाजर साहाब क्या वात है माशाआललह नुमेर मिया यहाँ शर्मा रहे हो वाजिर साब यह है नुमेर काजी मेरे अजीज आओ प्राकेश यस सेर आओ अरे भाई फोटो मोमेंट है फ्रीज करो यस सेर यस सेर मैं पार्टी में हूँ सेर उधर देख नुमेर हुआ हुआ कोई दिक्कत नहीं है लामने फर सेकंड का इसाब सब के मॉबाईं में प्रिपेड काड है और कुछ नंबर उस टैरे में है जो आपके पास है वहीं जो आपको सुबै दी थी ति वो डाइरी हमें चाहिए उसमें कुछ ऐसल्भ है जो हमारे पास है नहीं अगर वो डाइरी आपड़ी तो हमारा सारा का सारा बल्लैन्क चौपठ हजाएगा तुमाथूचा वाली शट के अंदर के जयमहें तुम माथूर के खर जाओ रोमा दीली आ है तुम मह सोटेलो probझर में मिनिए तो मेर चाव। जॉन रही इसे नहीं को ऑठ रहा है कहां गई नुमेर नुमेर मैं घर चलता हूं तुम यह रहा है जी मैं भी चलता हूं आपके साथ पागल हो यही तो मोगा बड़े लोगों से मिल लेगा तुम तुम कीर्दन जी की साल घर आजाना ओके जिए वाजर साब माफिय चाहता हूं चलता हूं बच्ची की तभीय ठीक यहां अचाहां यहां माँस्टे यह अच्छा है निहता जो यह अचालीं अपर येए नियम्नल अच्छष हे सच्छ है कि तुम्ने मेरे लिए मेरी इमान को motives कि मैरे उसूल को ज़ती है है मेरे लिए है पर सब्सक्राइस कि कल के बाद मैं यह नहीं रहोंगा कल के बाद में वहां जाओंगा जिसके लिए मुझे अल्लाह ने पैदा किया है मेरा ख्याल शोड़ दो शोगफता खुदाफिस जाओना खुदाफिस जाओना खुदाफिस रोमदिदी वो नुमैर ने अपनी नई वाली यिली जैकेट में वाई है यह रही है अरे रोको देखने दो कोई बटन तो नहीं ठूटा जी कोई बात नहीं चाहिए चीच क्यो रहे हो तुम और तुम दोनों इतने घबरायों क्यों हो रुमा देदी देखिए हम ज़रा जल्दी में है एक मिनिट बात कुछ और है ना क्या छने आयो सजशच बताओ हम इस गौंए हमारे पास बसक्राइब कर वक्त नहीं है लेकिन मेरे बनातager बहुत सार वक्त है क्या है क्या चेलאש तो यह तुम लोगवं कि मैं और छोड आए गा नहीं नहीं है मैंड़े क्या तरिका यह बात कर नहीं क्या बात अब भी इंक नेका जिसा गोट रहें, जिस्ट गोट गोट आओ जिस्ट लीव झाल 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 कोई किदर किदर रोना नहीं रोना नहीं बच्चे नहीं रोने की आवाज बहर तक जाएगी न तो लोगों को पता चल जाएगा कि ममी को किसी न मार डाला तो लोग तो यह समझेंगे ना कि मोहल लेके किसी मुसल्मान ने इने इने तो फिर उस दिन की तरह इंदों मुसल्मानों में आग बड़क जाएगी और लाल के लेके सामने पूरा जाननी जोग लाल हो जाएगा और कई बच्चों के ममी पापा को मार दिया जाएगा आशा नह आसर भी वह नमेर नमेर सब्संजा है समल की थेख मछे तुनर रोक ले ले तब तक यह जब तक नाल की लए पर संव और ती रंगा नहीं ले रह जाय हूँ पापा रो रहे नहीं रो रहे नहीं नहीं रो रहे नहीं तो फिर शाबाज शाबाज पीटी रोना नहीं रहात यार अनर्थ हो गया एक काम कर तुसीदे यहां आजा सिदह या आजा दोमेर मैं सुपरे सखें यह लोग रोमा को इस्तरा होन में लगपद मही देख सखें हैं यह तो चाली गई यह तो जाए यह तो बगवार हाँ हाँ हाँA नहीं, शायद वो नहीं जैगा चलो कर दो गाल वे डाव भाव व दात रखने ही विए अल मुख विए एक रखने हमें है वोगा प्रावार है विए है मुख सब्केख काक सिर विए रखने है कि वैसे से विए ज्यान्ड है कि अहरे विए लादे यख साहरा है क्वेजिए आओ, बेटो, आधा, राजनपिया मुझे अपना, पेंदे हेंगे, हाँ येलू, शुक्रे, अभी आदे घंटे में प्रतान मंत्री आएंगे, और क्या रंगा देर आएंगे, तुम्हारी डाइरी में वच्चे कितने बेरंग है, सामने देखो, कितने रंग हैं वच्चों, क्या सोच रहे हैं, मैं सोचता हूँ कि जिन लोगों ने रोमा जैसी औरत को मार डाला, अगर वो मुझे मिल जाएं, तो मैंसे सरफ ये काऊ, कि यहां आओ, आओ और देखो, कि कर्व से बेठे इन लोगों में, बच्चों में, कौन हिंदू है, और कौन मुसल्मान, अगर इस पार 15 अगस्त में मैं न जाओ, तो मेरी जगह तो यह जा सकता है न, अब इतना तो आप करी सकते हैं न, तुम तो जानते होना रोपैर, कि रोमा कैसे थी, तुम्हें याद देखकर, कितना खुश होती, है रोपैर, झांजा होनी तुम वह च्जब है जेखकर रेथा सक्सि थांग्योओ होने करी सूप सय झांवें तुमाश पोुमार, कितना वार सकता देखकर ठाहँ तुमार इहानी है तूस्त करी सकता है वहें अग victim tenho का घर र serv कि ठव है दे वहाईं आगर रोगने के अप्रेश्स अगर अजया शंकर यह वही नुमेर काजी है जिसके लिए नाइम शेख ने भी एंट्री पास के लिए अपलाई किया था और नाइम शेख का दोस्वाजिश शाह भी इस पूरी साज़िश में शामिल है ओ नो, ही जिए दे वी आईपी एंकलेव army control room इस is CVI chief, red alert there is a suicide bomber in VIP enclave I repeat, suicide bomber in VIP enclave, shoot inside ten, nine, eight, seven 7 6 5 4 3 2 Connection Gear 2 1 2 2 3 4 4 1 2 2 तुमने भाग क्यों रहे हो जो लड़का आपके साथ था आप आपको आदी है क्या बाकवास कर रहे हो ठीक यहां मैं चलो अरे छूट पर रो एए है अरे चुनो है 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 लुमेर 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 जल्बेट, देपकड़ु नुमेर, मैं जल्दिया है ना? हेई, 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 पागलों वोग्या ग्या? नुमेर! िननी रागलों वोग्या जल्दियक येज रागलों वोग्या अमेर ने? सलीम का फोन था तुमने अपने ही मोहिन और कासिम पर गोली चलाई तो तुमने हमारे बताए रास्ते को ऐसा मोड़ दिया क्यों, क्यों, क्यों क्यों सरास्त क्यों सरास्ता सही है? मारने का या मर जाने का? जहाद का मैं पुछताओ इस जहाद में कौन सा रास्ता सही है? मरने का या मारने का? मरने का या मरने का? जीने का या मर जाने का? बताओ मुझे समझाओ मुझे कौन सा रास्ता? जीने का या मरने का? मरने का या मर जाने का? क्यों सा रास्ता? क्यों सा रास्ता सही है? बताओ मुझे जीने का या बरने का? क्यों वाला बेरी पैर को? जिर अगुष्टे जिर अगुष्टे जिर अगुष्टे, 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 जिर झाल झाल किसको मारना चाहरे हैं आप हाँ जाहिए किसको मारना चाहरे हैं आप हाँ जाहिए बीच में से मैं पूछता हूँ किसको मारना चाहते हैं आप किसको मारना चाहते हैं आप किसको मारना चाहते हैं आप एक स्वीसाइट बॉम्बर को दिल्ली के प्रोफेसर राजन माथूर ने अपने घर में आस्रा दिया क्या उर्दू के जाने माने प्रोफेसर माथूर आतंकवादियों के इस भयंकर शडियंत्र में शामिल थे या नहीं यही एक सवाल उठ रहा है पूरे देश में दिल्ली के पुलिस अधिकारियों का कहना है कि माथूर और उनकी बीवी रोमा माथूर नुमेर काजी को अच्छी तरह से जानते थे और उसके 15 अगस्त के एंट्री पास का इंतिजाम उन्होंने मिल कर ही किया था लेकिन चांदी चौक के 50,000 से भी ज्यादा लोगों का मानना है कि माथूर निर्टोश है इंपासिबल आइकेन उमेजिन दिस इनोसें देखिए हम चानते हमारे प्रोफेसर सर को वो ऐसा कोई भी काम नहीं कर सकते जिससे मुझे या मेरे देशवासियों को कोई भी शर्मा सके अगर प्रोफेसर माथूर को पता होता तो वो जाते ही क्यों उसके सांद अब यह क्यो किसी किसम के भी वालेंस के खिलाफ थे फिर वो चाहे पुलिस के लिंग ही क्यों ना हो मैं मानता हूँ कि माथूर ने जो किया ठीक किया जनता का सवाल है कि प्रोफेसर ने रोमा की हत्या की खबर किसी को क्यों नहीं दी इसके जवाब में उनके साती रह तलिका कहना है कि प जवाल का जवाव किसी के पास नहीं है और पूछने पर अपनी तरफ से प्रोफेसर माथूर ने किसी भी तरह की सफाई देने से इंकार कर दिया प्रोफेसरा बेशर रहिए सब ठीक हो जाएगा मैं अन्दर जाकर करके आता हूं यू जिस्ट वेटी आए इने विडिल कॉल यू इसा ऐसे क्यों कि आपने? मैं भी उसे प्यार करने लगी थी Yes, I was in love with him sir लेकिन अगर किसी भी पल मुझे ही पता चल जाता कि वो सैग्रो लोगों की जान लेने वाला एक terrorist है तो मैं ऐसे खुद गोली सोडा दे थी गोली से आपने ऐसे क्यों किया sir? क्यों प्लीज आनसर में आपने इस टेर्रिस्ट को क्या करता हाँ नहीं बचाता तो एक टेर्रिस्ट और मर जाता यही ना हर आए दिन पुलीस को खतम करती रहती है ऐसे नुमेर भी खतम हो जाता खतम होने के लिए तो आया था वो लेकिन मैं जाता हूँ, ये नुमेर वो नुमेर नहीं था, जो उन लोगों की तालीम में बड़ा होकर आया था, एक सोच के साथ, कि इंडिया भी इसलाम का तुछमन है, लेकिन जब वो आपस जा रहा था, तो हमारे देश के बारे में एक नई समझ, एक नई सोच लेकर जा र अगर उन लोगों ने उसे स्यूसाइड बॉंबर बना कर हम तक ये पैगाम भीजा है, तो हमने भी उसे एक नया इंसान बना कर अपना पैगाम उन तक भीजा है, मातुर साब, चलिए चलिए कर दो कर दो कर दो कि दो कि दो खो नही करतिए ठज़ दो बाटा धर शो सेती है हुआ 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 है यह वही इमेल है यह उसी मिलीटरेंट गूर्प ने भेजा है जो हमेशा बॉम ब्लास्ट की जिम्मेदारी लेते हैं राहत के पेपर्स जैनुएने सर मैं जानता हूँ कि आप प्रोफेसर माथुर को एक ज़स्बाती इंडियन समझ के कानून के घेरे में डाल देेंगे और उसे सब्सदा देंगे पर मेरी नजरों में प्रोफेसर माथुर एक ऐसा इंडियन है जिसके आखों से मैंने इंडिया देखा है उसके रंग देखे हैं जिसने मुझे एक संगीन गुना करने से रोका है और बताया है कि दुनिया केवल काले और सफेद में ही नहीं बलकि और रंगों में भी जीती है, मुस्कुराती है आज मैं महसूस करता हूँ कि अगर प्रोफेसर माथुर और वो बेकुसूर लोग और वो बच्चे भी मेरे साथ मर जाते तो शायद अल्ला मुझे कभी माफ न करता अल्ला मुझे करता हूँ अल्ला मुझे करता हूँ झाला मुझे करता हुँ झाला मुझे करता हूँ झाल कर दो कर दो